Watan Ke Rakhwale, प्रायोजक Ardh Sainik Welfare Trust.
दिल में वतन है, सर पर कफन है, तिरंगे की कसम है, सजग है, होशियार है। हम भारत के प्रहरी, वतन के पहरेदार हैं, Vatan Ke Rakhwale हम हैं अर्ध सैनिक, Vatan Ke Rakhwale हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक।
एब्सोल्युटली welcome, नमस्कार, सत श्री अकाल। ये है सैटरडे की शाम, पाँच बज चुके हैं और चंद मिनट ऊपर हो गए हैं और आपका स्वागत है in the programme that is called Watan Ke Rakhwale. चले आते हैं आपसे मिलने एवरी सैटरडे इवनिंग। मैं हूं अनूप और मेरे साथ है निशा। और आज का ये जो प्रोग्राम है ना, थोड़ा सा लैंडमार्क टाइप होने वाला है। Why I am saying that is क्योंकि आज एक तो देखिए ट्वेंटियथ एपिसोड है हमारा, और यही नहीं, पहली बार हमारे प्रोग्राम में आज हमारे साथ Indian Navy, भारतीय नौसेना से एक अफसर जो हैं वो यहाँ पर जुड़े हैं और बहुत स्मार्टली अपनी ब्लू कैप जो है ना वो पहनकर यहाँ बैठे हुए हैं। And what a tall man he is. <laughs> और मैं और निशा जो है ना वो बिल्कुल ड्रॉफ लाइक, हमें लग रहा है हमारी हाइट कितनी कम है ना निशा।
हाँ, सच में। और पता है शनिवार के दिन जब भी यहाँ सनसेट होता है ना, पाँच बजे का टाइम तकरीबन सनसेट होने लग रहा है, पीछे विंडो में हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन हमारे स्टूडियोज में एक सूर्य उदय होता है।
हम्म,
हर दिन एक जवान यहाँ बैठा होता है इन अ ब्यूटीफुल, मतलब पूरी फुली ड्रेस्ड अप हमेशा, और बस किसी सूर्य से कम नहीं है।
यस, बिल्कुल जी हाँ। और ऐसे ही एक ये जो ऑफिसर है, डैशिंग ऑफिसर, यहाँ पर हमारे साथ उपस्थित है। सर जो है वॉरशिप कैप्टन रह चुके हैं Indian Navy में और नेवल इंस्ट्रक्टर पायलट भी रह चुके हैं। Well, I may sound dumb, शायद तुम्हें निशा लगेगा मुझे बहुत कम you know knowledge है, लेकिन क्या करूं, ये जो ना कॉम्बिनेशन है ये फ्लाइंग का और नेवी का, this was a new for me.
हम्म। सच में समझ नहीं आ रहा है ना आपको।
<laughs> मुझे
सोच रहे होंगे सभी लिसनर्स आज क्या होने वाला है, navy and flying and how these things are connected, है ना?
एब्सोल्युटली। और दोस्तों आइए स्वागत करते हैं Capt Shyam Kumar का। Sir, very very warm welcome on the show.
नमस्कार सभी को और बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद कि आपने मुझे अपने स्टूडियो में बुलाया और ये मौका दिया लोगों से बात करने का। वतन तो सबका है, रखवाले भी मेरे ख्याल से सब हैं, हम उनके प्रहरी कह सकते हैं हमको आप। और रक्षा की दृष्टि से सोचें तो भारत की जो संप्रभुता है कि उसकी उसकी जो सुरक्षा का दारोमदार जो है आर्म फोर्सेस को दिया गया है और राष्ट्रपति इसके सुप्रीम कमांडर होते हैं और आर्मी, नेवी, एयरफोर्स सतत अपनी ड्यूटी निभाते रहती है।
जी
ऐसा कोई क्षण नहीं आता, ऐसा कोई पल नहीं आता जब हमारा जवान सेलर एयरमैन कभी शायद उसको लगे कि वो अपनी ड्यूटी से अलग है। वो नहीं ड्यूटी पे है, घर पे भी है तब भी ड्यूटी पे है।
सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
हमेशा।
और दोस्तों आपको भी एक ड्यूटी निभानी है। यहाँ पर जितने भी हमारे जो सोल्जर्स आते हैं, यू नो रैंक इमटीरियल, यहाँ पर एक ही जज्बे के साथ आते हैं, वो है इस देश की सेवा, देश में रहने वालों की सेवा।
हम्म। हम्म।
तो भाई आपके मन में क्या है उनके लिए जल्दी से भेज डालिए मुझे मैसेजेस nine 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 zero zero six zero five zero six, triple nine zero zero six zero five zero six. यहाँ पर अपना व्हाट्सएप करके जल्दी जल्दी से दिल की बात जो है ना वो कह डालिए।
अरे वाह सुमन, इतनी आमदनी कैसे हो रही है? तू तो कहीं काम पर भी नहीं जाती, क्या कारण है?
कारण है अभयम।
अभयम?
हाँ, अभयम है हम सुरक्षा बल के लोगों का सच्चा साथी। अपने घर की रोजमर्रा की चीजें Ardh Sanik Canteen या अभयम से खरीदो और बदले में कमाओ पेंशन इनकम भी।
फिर तो रजिस्ट्रेशन फीस होगी, मेंबर बनाने होंगे।
ऐसा कुछ नहीं है।
अभयम डायरेक्ट और रिटेल मार्केटिंग एक साथ। दैनिक खरीदारी के साथ अपने सपने पेंशन सहित साकार करें।
Welcome back, this is 102.6 Fm Rainbow, Akashvani Delhi आपके कानों तक पहुंच रहा है इस फ्रीक्वेंसी पर और न्यूज ऑन एयर ऐप के जरिए आपके दूर दराज के क्षेत्रों तक भी लोग हमें सुन रहे हैं और हमारे साथ जुड़ रहे हैं। इसीलिए राहुल नाम के हमारे एक श्रोता हमेशा नाराज होकर मैसेज किया करते थे, मेरी पसंद का गाना कभी नहीं चलाते हैं, और देश के फौजियों के लिए वो इतना गहराई से फील करते थे और उन्हीं को ही डेडिकेशन देते थे हमेशा।
हम्म, तो आज वो खुश हो गए होंगे और उनके चेहरे पे प्यारी सी स्माइल आ गई होगी, राइट?
एब्सोल्युटली, सच में आप हमारे साथ कनेक्टेड रहिए, अपनी रिक्वेस्ट्स हम तक पहुंचाते रहिए और साथ ही हमारे मौजूद guest captain Indian Navy Shyam Kumar ji हैं, इनसे अगर कुछ कहना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो your questions are always welcome.
जी हाँ दोस्तों, और आपके messages have started pouring in. Good evening to all the panel. Captain साहब को मेरा सैल्यूट, जय हिंद। सर मैं सोनू सैनी हूँ और आ, आ, मेरठ में आकाशवाणी केंद्र जो है उसके बहुत पास रहता हूँ। वेल सोनू, एक्सेलेंट, आप दिल से भी जुड़े हैं एंड ज्योग्राफिकली भी बहुत क्लोज हैं आकाशवाणी के, <laughs> ये हमने जाना। एक और मैसेज जसवीर सिंह जी का जो कहते हैं, जय हिंद जी, मैं पटियाला से आर्मी आ, में सर्व कर रहा हूँ और मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। Jasveer, very nice connecting with you. Sir, यहाँ पर निशाना बहुत सारी रिसर्च करके आई है। जैसे ही उसे पता चला कि आप आने वाले हैं, she went down and she research a lot about the navy.
हम्म,
क्या क्या जाना तुमने निशा?
सच सच में हमारे पहले गेस्ट हैं नेवी से और ये हमारा ट्वेंटियथ एपिसोड है, तो अपने आप में बड़ी स्पेशल फीलिंग आ रही है हम लोगों को यहाँ पर मौजूद हैं। तो Indian Navy के बारे में जब मैंने रिसर्च किया तो पता चला हमारी सेनाओं का बहुत महत्वपूर्ण अंग है, ये तो आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ। लेकिन आपको पता है क्या, 1612 ईस्वी से इसका गठन हुआ हुआ था और उस समय इसे कंपनीज मरीन नाम से जाना जाता था।
हम्म।
आगे फिर नाम चेंज कर दिया गया and it turned into Royal Indian नौसेना। और फिर आज़ादी के बाद 26 जनवरी 1950 के दिन इसका फिर से गठन किया गया और फिर नाम पड़ा भारतीय नौसेना। Am I right sir?
बिल्कुल, आप बिल्कुल वाकिफ हैं पूरी तरह से नौसेना की गतिविधियों और इसकी हिस्ट्री के साथ। देखिए, नौसेना एक बहुत ही साइलेंट सर्विस के रूप में अपना काम करती है। हर देश की एक अपनी प्रोटोकॉल होता है आर्म फोर्सेस का, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स। कहीं पे नेवी को प्रोटोकॉल में आगे रखा जाता है, कहीं पे आर्मी को, कहीं एयरफोर्स को।
जी।
जैसे आप देखें ब्रिटिश नेवी पे तो वो आइलैंड नेशन है, ऑब्वियसली उनकी नेवी की जरूरत ज्यादा है, तो वहां पे नेवी का प्रोटोकॉल ऊपर है।
हम्म।
भारत के संविधान के हिसाब से, भारत के जो रूल्स हैं उसके हिसाब से, प्रोटोकॉल के हिसाब से हम दूसरे नंबर की सर्विस पे आते हैं। वैसे संख्या में अगर कहें तो हम तीसरे नंबर पर हैं।
तीसरे नंबर पर है।
हाँ, लेकिन संख्या अलग होती है और जरूरतें अलग होती हैं।
जी।
जब आप बॉर्डर्स की बात करते हो तो 15,000 किलोमीटर का लैंड बॉर्डर और 7,500 किलोमीटर का सी बॉर्डर, तो आधा से ज्यादा भारत तीनों तरफ से पेनिनसुलर इंडिया, हमारे इंडियन ओशन, अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल से घिरा हुआ है।
हम्म। से घिरा हुआ है। जी।
और हम मैरीटाइम बाउंड्रीज के साथ दूसरे देशों को टच करते हैं, जो कि हमारे लक्षद्वीप आइलैंड के नीचे मालदीव्स हो गया या फिर हमारे अंडमान निकोबार के साथ म्यांमार, थाईलैंड या इनके कनेक्शंस आ जाते हैं।
जी।
तो बहुत बड़ा विशाल समुद्र है हमारे चारों तरफ, तो नौसेना की जरूरतें भी बहुत ज्यादा है। इसलिए देश जब आजाद हुआ तो नौसेना भी सामने खड़ी थी और उससे लेके अब तक लगातार साइलेंट, स्ट्रांग और स्विफ्ट सर्विस के रूप में भारतीय नौसेना लगातार समुद्र की रखवाली कर रही है।
जी।
देखिए, फिलहाल भारतीय नौसेना में करीब करीब दो तीन कमांड्स हैं हमारे, जो ऑपरेशनल कमांड है, वेस्टर्न नेवल कमांड जो मुंबई में, ईस्टर्न नेवल कमांड विशाखापट्टनम में, दो बड़ी फ्लीट जो वेस्टर्न फ्लीट मुंबई में और ईस्टर्न फ्लीट विशाखापट्टनम में, और
हाँ हाँ।
हम्म।
ट्रेनिंग कमांड हमारा कोचिन में स्थित है। इन तीन कमांड्स के साथ दो फ्लीट जो हमारे मेन टीथ हैं, जो फाइटिंग आर्म्स हैं हमारी नौसेना की, और नौसेना के तीन जो ब्रांचेज हैं।
जी।
बड़े बड़ी अच्छी बात यह है कि हम सरफेस पे, समुद्र के नीचे, सबमरीन में और हवा में नेवल एविएशन और नेवल एयर आर्म के रूप में काम करते हैं। तो एक कोई अगर ज्वाइन करता है नेवी तो उसे सरफेस जो करीब करीब कॉम्बैटेंट रोल में लैंड अटैक के लिए भी कैपेबल होते हैं और आइलैंड पे जाके कैप्चर भी करते हैं, तो वो सैनिक का काम करते हैं, जिसको कभी कभी मरीन्स भी बोला जाता है दूसरे सेनाओं में।
हम्म। जी।
और फिर सबमरीन तो टोटल आप समझ सकते हैं पानी, पानी के अंदर का काम और हवा that air force का भी काम।
जी।
तो ट्रू सर्विस कहें तो एक बहुत ही अच्छा इंटीग्रेशन है तीन ब्रांचेस का।
<laughs> जी।
और इन तीन ब्रांचेस में एग्जीक्यूटिव ब्रांच जो मेन ब्रांच होता है, जो हमारी मेन जैसे इन्फेंट्री कहते हैं उसके इक्विवेलेंट या पायलट ब्रांच जो एयरफोर्स का होता है, या जैसे आप आईएएस वगैरह जो कहते हैं सिविल सर्विसेज में जो लोग कमांडिंग पोजीशंस पे रहते हैं, एग्जीक्यूटिव ब्रांच के लोग जो वॉरशिप के कैप्टनसी या स्क्वाड्रन की सबमरीन की कमांड करते हैं, मैं एग्जीक्यूटिव ब्रांच से बिलोंग करता हूं, तो वो ब्रांच सबसे मेन ब्रांच है।
हम्म। जी।
उसके साथ जो इंजीनियरिंग ब्रांच और इलेक्ट्रिकल ब्रांच दो मेन है, मेडिकल तो सब तीनों सेनाओं के साथ सेम सेम है, और education branch, law branch, architecture branch और जैसे कहें एजुकेशन ब्रांच, ये सारे ब्रांचेज जो हैं, फिर कुछ म्यूजिशियन ब्रांच भी हमारी एक छोटी सी है नेवी की, ये सारे ब्रांचेज हैं जिसमें अलग अलग वैकेंसीज, अलग अलग तरह की स्ट्रक्चर्स होती हैं।
हम्म।
जहां तक आप कहें ऑर्गेनाइजेशन की बात तो aircraft carrier, tankers,
जी।
लैंडिंग शिप्स जो टैंक्स और तोप लेके आर्मी को भी उतार सकते हैं आइलैंड्स पे,
हाँ हाँ,
हम्म।
उस तरह के शिप्स, फिर destroyers, corvettes, frigates, offshore patrol vessels, auxiliary vessels, mine sweepers, fast attack crafts के साथ Indian Navy आज 132 शिप्स के साथ 216 एयरक्राफ्ट के साथ अपनी व्यवस्था में लगातार लगी हुई है और भारत की सीमाओं की रक्षा सुदृढ़ रखती हुई आगे बढ़ रही है।
बहुत बढ़िया, वंडरफुल।
ब्रावो, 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 ब्रावो।
कितने जोश और करेज के साथ सर यहाँ पे बातें कर रहे हैं ना। और सर मैंने सुना है शिप्स के बारे में अपने आप में एक सिटीज की तरह होते हैं।
बिल्कुल, देखिए, कभी-कभी बहुत पहले भारत के प्रधान प्रथम प्रधानमंत्री ने कहा था कि एक नेवी का शिप एक अपने आप में भारत है।
हम्म।
हाँ।
इसलिए है कि आप छोटा सा शिप 100 मीटर या 50 मीटर या 20 मीटर की जो छोटे छोटे शिप्स हैं लेके 150 मीटर तक की बड़े बड़े शिप्स और उससे भी बड़े बड़े शिप्स, एयरक्राफ्ट कैरियर्स, इसमें भी जो लोग रहते हैं वो केरला का इंसान ऊपर वाले बंक पे और नीचे पंजाब का इंसान एक साथ ऊपर नीचे सो रहा है, छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स में टकरा रहे हैं लोग एक दूसरे से।
जी।
आज डोसा बनेगा कि कल इडली बनेगी, परसों क्या मटन चिकन, ये सारे का सारा, चूंकि कोई रेजिमेंट सिस्टम Indian Navy में नहीं है, कोई जैसे भारत में आर्मी में रेजिमेंट सिस्टम है वैसे नेवी में नहीं है।
सरसों का साग। <laughs> जी।
तो एक शिप में और कोई किसी शिप से बिलोंग नहीं करता। एक साल के बाद अगर आप उस शिप से दूसरे शिप में चले जाते हैं तो आप उस शिप से दूसरे शिप में अटैच हो जाते हैं। तो खाना पीना, कल्चर, सारे के सारे चीजें एक साथ इतने क्लोज कंपार्टमेंट में रहते हुए कोहेसिव नेचर के साथ।
जी।
और देखिए चैलेंजेस जो हैं समुद्र में ये इसलिए हैं कि मीडियम अलग है, वो लैंड मीडियम नहीं है, शिप हिलता रहता है।
हम्म। जी।
तो जब आप हिलते रहते हैं और आपका दिमाग और बॉडी हिलते रहती है तो बगल वाले को मदद करने की कोशिश करते हैं आप, तो कोहेशन तो अपने आप बन जाता है।
Right. So beautifully put sir. In fact मैं कहूँगी कि बहुत ही प्यारे तरीके से आपने बताया कि कैसे अमेलगमेशन हुआ है सारे कल्चर्स का एक ही शिप पर, और कैसे ये जो you know कोहेसिवनेस है शायद यही वो स्पिरिट देती है कि आप सारे चैलेंजेस को फेस कर पाते हैं। इनफैक्ट आपने मुझे कहा कि पेनिनसुलर इंडिया है, तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, इनके कौन से वाले कोने से आप बिलोंग करते हैं?
<laughs> देखिए, मैं वैसे तो मेरा जन्म बहुत ही बेहतरीन नाम है वो और बहुत हिस्टोरिकल नाम है।
<laughs> जी।
यूनिवर्सिटी ऑफ नालंदा का नाम आपने सुना होगा।
हम्म।
एब्सोल्युटली।
और मैं, मेरा जन्म बिहार शरीफ जो उसका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है वहाँ के एक अस्पताल में हुआ था। बहुत पहले की कहानी है ये।
जी।
और अब मैं करीब करीब काफ़ी पड़ाव और काफ़ी गंगा में पानी बह चुका उसके बाद से।
<laughs>
और वहाँ से मैंने फिर पटना जो पाटलिपुत्रा के नाम से जानी जाती वहाँ मैंने पढ़ाई की। और साइंस कॉलेज पटना जो है एक बहुत ही शानदार कॉलेज इसलिए है कि आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि जो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी नाइन डिस्ट्रिक्ट जितने भी हमारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं इंडिया में, उसका जो टाइम्स ऑफ इंडिया का सर्वे कहता है कि या तो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उस कॉलेज के हैं और रहे
हम्म।
हम्म ओके।
कभी। तो जिस हॉस्टल में था उसके हर कमरे से कम से कम तीन से चालीस ब्यूरोक्रेट्स, आज के दिन में भी अगर कहूँ तो सात आठ सेक्रेटरी लेवल के ऑफिसर्स हमारे बैचमेट्स सब चल रहे हैं। तो एक बहुत कॉलेज ऐसा था जहां लोग ब्यूरोक्रेसी या इंजीनियरिंग, आईआईटी या डिफेंस
हम्म।
की तरफ ही रुख करते थे।
जॉब की तरफ जाते थे।
जी।
तो वहां से हम ग्रेजुएशन हमने वहां से किया और immediately actually my first attempt of combined defence services, जब मेरा फोर्थ पेपर चल रहा था, जब मैं I think nineteen and half to twenty years का था, तब मैंने पहली बार ये एग्जाम दिया था।
हम्म।
और ऐसे दिया था चूंकि ट्वेंटी वन से पहले आप यूपीएससी एग्जाम नहीं दे सकते, तो मैंने साथ साथ दिया और हो गया।
जी।
फिर मैं बैंगलोर गया और एसएसबी सेंटर ट्वेल्व एसएसबी बैंगलोर मुझे याद है कब्बन पार्क के पास, और वो कम उम्र में इतनी दूर जाना, तीन हजार किलोमीटर, तीन ट्रेन चेंज करके उन दिनों कैलकाटा के
हाँ।
जी जी जी।
थ्रू हमें विशाखापट्टनम, चेन्नई और देन बैंगलोर जाना पड़ता था।
हम्म।
गए हम और पता नहीं सिलेक्शन कैसे हो गया।
तो सर ये पासिंग आउट परेड का वो मोमेंट याद है आपको?
<laughs> बिल्कुल। उसके बाद हम नेवल एकेडमी गए। उन दिनों नेवल एकेडमी कोचिन में होती थी, अब तो वो वहां से शिफ्ट हो गई है। बहुत ही बेहतरीन नेवल एकेडमी एजिमाला में बनाया गया है, इंडियन नेवल एकेडमी, जो ग्लोबल टेंडर पे एक बहुत ही सुंदर कोस्ट लाइन पे बनाया गया है और देखने लायक जगह है वैसे।
हम्म।
तो वहां पे ट्रेनिंग होती है। कोचिन से वो गोवा में भी शिफ्ट हुआ कुछ दिनों तक। और हमारे टाइम में पासिंग आउट परेड, जो पासिंग आउट परेड एक्चुअली तीन ट्रेन में होती है, क्योंकि हमारी ट्रेनिंग तीन टर्म्स में होती है। पहले हम सिक्स मंथ्स बेस में ट्रेनिंग करते हैं, फिर हमको शिफ्ट सिक्स सिक्स मंथ्स के लिए आईएनएस ब्रह्मपुत्रा में as a sea cadet attach किया गया। सी कैडेट को जमीन साफ करने से लेके ऊपर पेंट मास्ट पे जाके पेंट करने की सारी कार्रवाई सिखाई जाती है।
हाँ।
उसे एक ऑफिसर कैडेट के रूप में रखा जाता है, पर ऐसी सब ट्रेनिंग दी जाती है जो हमारे सेलर्स को और हमारे सारे स्टाफ को करनी पड़ती है, क्योंकि कल को उसे ही उस शिप को कमांड करना है, तो लोअर रैंक से ही उसे ऊपर जाना है।
जी। हम्म।
ये एक बेहतरीन तरीका है आर्म फोर्सेस का, बिना जॉब जाने आप ऊपर नहीं जा सकते।
और थर्ड स्टेज क्या है सर?
थर्ड स्टेज में आप मिडशिपमैन बनते हैं। मिडशिपमैन रैंक जो है बड़ा डिफरेंट रैंक है, इसको मिडशिपमैन कहते हैं।
हम्म।
ये यंग ऑफिसर्स होते हैं जो ऑफिसर्स नहीं होते, पर वो रैंक्स पहनते हैं मिडशिपमैन का।
हम्म।
उनको हम एडमिरल्स भी बोलते हैं, क्योंकि आप एडमिरल्स भी बोलते हैं इसलिए कि उनकी जो स्ट्राइप्स है,
एडमिरल्स। ओके।
हाँ।
बाकी एडमिरल, बाकी जो स्ट्राइप्स नेवी की है आप लेफ्ट का राइट में लगा लें तो गलत हो जाएगा, लेकिन जो एडमिरल्स की स्ट्राइप होती है वो लेफ्ट टू राइट शिफ्ट हो सकती है।
हाँ। ओके।
तो मिडशिपमैन की स्ट्राइप भी होती है, वो भी शिफ्ट हो सकती है। और इनको स्नॉटीज भी कहा जाता है, क्योंकि ये हमेशा इनकी थोड़ी सी लेग्स कंप्लीट नहीं होती थी और इनके पसीना निकलता रहता था इनको, और इनको इनकी नोज भी चलती रहती थी, तो इनको स्नॉटीज कहा जाता था।
जी जी। हाँ।
और ये बटन जो कोट पे आप देखते हैं, ये इसका एक भी वो है कि यहाँ बटन इसलिए लगाया गया कि लोग इसको नाक लगा के पोंछते रहते थे यहाँ, इसको हटाया गया।
हाँ। पोंछने के लिए।
तो बहुत सारी कहानियां हैं इसके ऊपर। तो मिडशिप मैन एक रैंक है जो ऑफिसर सब लेफ्टिनेंट के नीचे का रैंक है।
जी। हम्म हम्म।
हालांकि उनको पे अलाउंसेस उस समय भी मिलते थे। उस समय हमारे आर्मी काउंटर पार्ट्स बड़े हमसे जलते थे क्योंकि उनको पे नहीं मिलता था, हमें पे मिलता था।
ओहो,
और पाँच सौ साठ रुपए से मैंने अपनी पहली बेसिक पे शुरू की थी। मुझे याद है नाइनटीन एटी फोर का की बात। <laughs> तो
इनफैक्ट ये जो चमक आ रही है ना वो 580 रुपीस वाली चमक आज भी बरकरार है, राइट?
यस, तो ये क्लास वन ऑफिसर्स का जो रैंक का वो स्ट्रक्चर था, ये ये गवर्नमेंट का वो यही था, और सभी हमारे I S I P S officers भी यही शुरुआत से लेते थे।
जी।
तो सब लेफ्टिनेंट के बाद वो कहानी शुरू हुई। तो मिडशिप मैन की जो टेन्योर है उसके बाद पासिंग आउट होती है, जब हमारी कमीशन होती है और हमें रैंक मिलता है।
राइट, क्या बात है
तो वही कंबाइंड पासिंग आउट परेड कहीं भी हो जाती है। अब तो नेवल अकेडमी में शानदार परेड होती है, आप दिसंबर में और मई और जून के महीने में देखते होंगे इसको, जो जो जैसे कि एनडीए, आईएमए, ओटीए की परेड होती है, उसके तरह की शानदार परेड होती है।
जी। सिमिलरली इसकी भी होती है। तो दोस्तों यहाँ रहा हमारा पहला सवाल, पहला क्या आर्ट क्विज सेगमेंट का सवाल जिसका आपको जवाब देना है and you stand to win a hamper. भाई आज का सवाल ये है कि नेवी के जो ऑफिसर्स होते हैं उनकी ट्रेनिंग कहाँ पर होती है। अभी बातचीत के दौरान सर ने अभी आपको बताया कि कहाँ होती है, जगह भी बताई कहाँ पर वो लोकेटेड है। तो जल्दी से वो बताइए कि कहाँ पर नेवी के जो ऑफिसर्स हैं वो ट्रेनिंग करते हैं और वो जगह कहाँ पर है। जल्दी जल्दी भेजिए nine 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 zero zero six zero five zero six. आपके सवाल का जवाब और आपके दिल में जो है ना वो भाव, उनको भी भेज दीजिए।
हमारे साथ है captain Indian Navy Shyam Kumar ji, जिनके साथ बहुत सारी बातें करनी है। इनकी एजुकेशन के बारे में बात हो गई है, अभी ट्रेनिंग के बारे में भी जानेंगे, शिप के एक्सपीरियंसेस और उसकी स्टोरीज भी तो जानना बाकी है ना। अगर आपके भी कोई सवाल है वो भी आप हमें भेज सकते हैं। और सुनते रहिए Vatan Ke Rakhwale. मैं हूं निशा, मेरे साथ है अनूप।
Ardh Sanik Canteen रिटायर्ड सुरक्षा बल के अफसरों और जवानों के पुनर्वास की दिशा में एक सार्थक कदम है।
आज सिर्फ चार सालों में 600 कैंटीन स्थापित हो चुकी हैं, जिससे सुरक्षा बल के सैकड़ों कर्मियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार मिल रहा है।
अनुशासन और सच्चाई के नियमों पर बनी ये कैंटीन देश के कोने कोने में नागरिकों को उचित मूल्य पर बेहतरीन ग्रोसरी एवं अन्य उत्पाद उपलब्ध करवा रही है।
अधिक जानकारी के लिए हमें आज ही संपर्क करें। आओ देश की सेवा करें।
Ardh Sainik Welfare Trust का एक कल्याणकारी कदम। सेल का एक प्रतिशत सैनिक विधवा सहायता कोष के लिए रखा जाता है।
इस समय आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे हैं विशेष कार्यक्रम Vatan Ke Rakhwale, प्रायोजक Ardh Sainik Welfare Trust.
हम हैं अर्ध Sanik, हम हैं अर्ध Sanik, हम हैं अर्ध Sanik.
Welcome back, मैं हूं अनूप, मेरे साथ है निशा एंड यहाँ पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं Indian Navy के Capt Shyam Kumar, जो कि वॉरशिप कैप्टन रह चुके हैं और नेवल इंस्ट्रक्टर पायलट भी रह चुके हैं। आपके प्यारे प्यारे से मैसेजेस एंड सल्यूट्स यहाँ पर पहुंच रहे हैं। अ, ये मैसेज आया है आरती मिश्रा का, जो कहती हैं Nisha and Anoop ma'am, a very good evening to both of you, you are most amazing. Thank you so much Aarti. एक और मैसेज ये है राहुल कुमार सिंह का, ये कहते हैं कि महोदय श्याम सर को सादर प्रणाम। Sir, another message is from Abhilash. Abhilash ने मेरठ से आपके लिए मैसेज भेजा है और कहते हैं कि sir, it's so inspiring to hear every word that you are saying. एक और मैसेज लेते हैं विक्रांत का। विक्रांत ने डेस्टिनेशन तो नहीं बताई है कि कहाँ से लिख रहे हैं, लेकिन कहते हैं कि सर मन कर रहा है कि शायद हम भी नेवी ज्वाइन कर लें। I am sure बहुत लोगों का ऐसा मन कर रहा होगा ना निशा?
<laughs> हमारा भी तो कर रहा है, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल,
<laughs> यूपी बलिया से सुभाष चंद्र जी का मैसेज आया, very nice programme about navy, salute to Indian Navy. सच में हमें बस ना दिल के तार छेड़ने की जरूरत है, लोगों की भावनाएं ऐसी उमड़ उमड़ कर बाहर आती है।
उमड़ उमड़ कर आती हैं। और इनफैक्ट ये जो हमारी भावना है ना कि ये हम, हम भी किसी तरह नेवी में आ जाएं।
हाँ,
सर इनफैक्ट यहाँ से मेरा अगला सवाल है कि भाई क्या है वो एंट्री लेवल्स, कौन से हैं वो एग्जाम्स, क्या है वो एज जहां पर शायद हम ये कर सकते हैं? I think I and Nisha can still make it, can we?
Please sir guide us.
ये See, Navy is very large hearted.
Sir बेचारे confuse हो गए।
First of all, we welcome everyone and
<laughs>
मतलब हमारे लिए जगह है।
जगह है। और देखिए, जब समुद्र की बात करें, समुद्र की बात करें तो ये बहुत बड़ा विशाल जगह होता है
हाँ
जी,
सच में।
और इसमें हर की अपनी जगह हो जाती है। तो आ, आपके भी, आपकी भी आप, जरूर जगह है वहां पे। और देखिए, नेवी के साथ साथ टेरिटोरियल आर्मी की भी बात करें तो गवर्नमेंट जॉब के बाद लोग टेरिटोरियल आर्मी, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मेरे साथ जुड़ते हैं, जब वो 25 का एज उनका जब क्रॉस होता है तो बड़े मायूस हो जाते हैं। फिर हमें उन्हें, हम उनको बताते हैं कि टेरिटोरियल आर्मी भी जो है वो 40-45 तक आप वहां पे जा सकते हैं, एक
एक ऑप्शन है। जी
हम्म
ऑप्शन है जो एक पार्ट टाइम सर्विस है और थोड़ा सा आपको करीब जोड़ देता है आर्म फोर्सेस की।
जी,
तो जहां तक मैं एंट्री लेवल की बात करूं स्टूडेंट्स की, युवाओं की, तो युवाओं से बात करना मुझे हमेशा से अच्छा लगता है। आज के दिन में देखिए, Indian Navy जो है सेवेंथ लार्जेस्ट नेवी है पूरे वर्ल्ड की। 67,000 से ज़्यादा की एक्टिव सर्विस और 70,000 से ज़्यादा लोग रिजर्व, 132 शिप्स और 216 एयरक्राफ्ट के साथ एक लगातार अपनी जगह बनाते जा रही है और ज़्यादा इंडक्शंस बढ़ा रही है, एंट्री बढ़ा रही है, क्योंकि कुछ नए जो रूल्स आए उसमें हमने देखा होगा इवन फीमेल की एंट्री, जो मैं बात करूंगा उसके बारे में। दो तरह की एंट्री होती है। अगर ऑफिसर्स लेवल की एंट्री की बात करें तो एनडीए आईएनए का कंबाइंड एग्जाम जो होता है, और फिर जो टेक्निकल सर्विस है ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के पास जो फिजिक्स और साइंस के सब्जेक्ट के साथ जो स्टूडेंट होते हैं उनको शॉर्टलिस्ट करके डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है।
हाँ हाँ
एनडीए आईएनए में तो रिटन रिटन एग्जाम होता है। दोनों की SSB service selection board interview जरूरी है। कोई ऑफिसर इंडियन आर्म फोर्सेज में बिना एसएसबी के इंटरव्यू के नहीं बन सकता।
सिवाय मेडिकल ब्रांच के। तो ये
और अगर सर एनडीए आईएमए के टेस्ट के लिए भी अपीयर करते हैं तो भी आपका साइंस ग्रेजुएट होना, ओ, स्कूल में साइंस स्ट्रीम होना इंपॉर्टेंट है।
एनडीए के लिए एनडीए के लिए साइंस ग्रेजुएट होना जरूरी नहीं, बहुत स्टूडेंट्स कॉमर्स और साइंस की ये क्वेश्चन आता रहता है।
हम्म हम्म
एनडीए में आप ट्वेल्थ के एग्जाम तो जरूर होती है और मैथ्स का एक पेपर होता है, लेकिन वो इलेवेंथ का स्टैंडर्ड रहता है और जिनकी मैथ्स ठीक है वो आर्ट्स के स्टूडेंट भी एनडीए दे देते हैं, तो ये जरूरी नहीं है, लेकिन प्रेफरेबली साइंस के स्टूडेंट एनडीए जाते हैं तो बेटर होता है उनके लिए। आईएनए में तो जरूरी है क्योंकि नेवी बिल्कुल टेक्निकल सर्विस है और इसमें कोई गुंजाइश नहीं बनती।
no doubt.
हम्म।
लेकिन दोनों जगह यूपीएससी का एग्जाम देना होता है जो साल में दो बार होता है, मई में और अप्रैल मई में या फिर नवंबर दिसंबर में, और उसके बाद एसएसबी, फिर मेडिकल्स, ये तीन स्टेज होते हैं। सेम ग्रेजुएशन में भी आप अगर आए तो ग्रेजुएशन में जो नेवी की जो एंट्री है अनफॉर्चुनेटली थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि सिर्फ बीटेक स्टूडेंट्स ही नेवी में जा सकते हैं, और स्पेशली जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग तो होना ही है बीटेक, एग्जीक्यूटिव ब्रांच को भी नेवी ने 2007 के बाद से टेक्निकल कर दिया।
Oh
और अगर आप एनडीए आईएनए के थ्रू जाते हैं तो आपको ट्रेनिंग चार साल की होती है वहां, और वहां भी आपको बीटेक की डिग्री दी जाती है, और ये फिर जो ग्रेजुएशन के स्टूडेंट है वो उनको साथ ज्वाइन कर लेते हैं और
हम्म हम्म। जी।
all right.
दोनों की फिर साथ पासिंग आउट परेड होती है। बहुत सारे ब्रांचेज हैं, बहुत सारी बातें देखिए, join W W W join Indian Navy dot N I C dot government dot in, ये जो साइट है इस पे जाके आप सारे चीजें देख सकते हैं।
सर एक बार फिर दोहराएंगे ये address?
W W W join Indian Navy dot gov dot in, G
Join Indian Navy.
okay,
O V dot in, इसके पर आप देने जाएंगे तो आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी वहां पे।
इंफॉर्मेशन मिल जाएगी।
जहां तक एज की बात है, 24 और 25 इसका मैक्सिमम एज है।
Hmm
एनसीसी स्पेशल एंट्री के भी स्कीम है, जो सी सर्टिफिकेट होल्डर होते हैं हमारे यूथ, ए और बी ग्रेड के साथ जो एनसीसी सी सर्टिफिकेट करते हैं, उनको ग्रेजुएशन के जस्ट बाद ये एग्जाम ग्रेजुएशन की लेवल की होती है, इनको शॉर्ट सर्विस कमीशन दिया जाता है। और ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी चेन्नई में इनकी ट्रेनिंग होती है।
प्रेफरेंस दिया जाता है।
आर्मी की ट्रेनिंग, नेवी की ट्रेनिंग आपको पता है इंडियन नेवल एकेडमी में, और चिल्का में सेलर्स की ट्रेनिंग होती है। सेलर्स की एंट्री भी करें तो जनरली हमारी एंट्री प्लस टू की है और जनरली साइंस की है,
हम्म।
hmm
क्योंकि नेवी में जरूरत है। आर्टिफिशियल्स की भी एंट्री है, डिप्लोमा होल्डर्स जो हैं, पॉलिटेक्निक होल्डर्स हैं, वो आर्टिफिशियल्स की एंट्री में आ सकते हैं।
टेक्निकल जी।
कुक्स, स्टीवर्ड्स, टोपैसेस की एक एंट्री जो है वो टेंथ की एंट्री है, शायद उसमें भी कुछ चेंजेस आते रहते हैं। कुछ स्पोर्ट्स की भी एंट्री है बहुत छोटी, और म्यूजिशियन की थोड़ी सी एंट्री है।
हाँ हाँ
इन सब की एंट्रीज होती है ट्वेल्थ पे, इनकी भी ऑल इंडिया लेवल पे रिटन एग्जाम होता है, मेडिकल्स होते हैं, इनकी इंटरव्यू नहीं होती सेलर्स लेवल पे, और इसके बाद इनकी ट्रेनिंग चिल्का में की
हम्म।
ठीक है।
जाती है। नाइन मंथ्स की ट्रेनिंग, उसके बाद वो अपने स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग में सबमरीन में जाना हो तो थोड़ी डायरेक्ट एंट्री नहीं है। जब आप पहले नेवी में आ जाते हैं वहां से वैकेंसी जाती है।
In fact sir, you know, इतने कमांड के साथ आप यहाँ पे सबको टक टक you know cut to cut बता रहे हैं। मैं सोच रही हूँ कि वो 21 साल का, आपने कहा 20 साल के थे आप जब ये आपने एग्जाम क्लियर किया, राइट?
जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी
हम्म
You must have been nervous कि ये कहाँ जा रहा हूँ। तो वो जो कुछ चंद दिन थे शुरुआत के इन दी एकेडमी, जब इतना कहते हैं ना रगड़ा लगता है वहां पे, तो क्या एक्सपीरियंस था आपका? अंदर क्या चल रहा था और बाहर क्या हो रहा था?
कोई स्टोरी आपकी सर उस टाइम की कोई शेयर करना चाहे?
देखिए, मैं आपको बताऊं, एक, एक, एक सौभाग्य है कि मैं कैसे आया। आज मैं जैसे आपको पहले मैंने बता दिया कि मेरी जो, जो सर, जो बैकग्राउंड था उसके हिसाब से शायद मुझे ब्यूरो-, ब्यूरोक्रेसी में जाना चाहिए था, क्योंकि वो माहौल ऐसा था कि सभी या तो मेडिकल, आई आई टीज या फिर डिफेंस सर्विसेज या फिर
जी।
हम्म।
इसमें आते हैं। लेकिन एग्जाम हो गया तो हम बेंगलोर चले गए और वहाँ जाने के बाद एसएसबी में मेरा चेस्ट नंबर एक था, तो चेस्ट नंबर एक को सब जगह पहले बुलाया जाता था और मैं पूरी तरह प्रिपेयर्ड होकर नहीं गया था। उन दिनों इतने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं होते थे, इतनी ट्रेनिंग नहीं होती थी। वैसे मैं एनसीसी में था।
चेस्ट नंबर आपने कहा, तो ये
हम्म।
चेस्ट नंबर, हाँ, वो हर, हर स्टूडेंट को, कैडेट को एक, कैंडिडेट को एक चेस्ट नंबर दिया जाता है, जो आपको चेस्ट नंबर लगाना होता है और आप नाम से नहीं ये बात, नंबर से जाने
क्या कुछ स्टिकर होता है? चेस्ट नंबर, ओके। हम्म। आप उस नंबर से जाने जाते हैं।
चेस्ट नंबर से जाने जाते हैं।
जाते हैं, आपकी आइडेंटिटी वैसे होती है। तो वो ग्रुप डायनेमिक्स के लिए किया जाता है बेसिकली। वो सब मुझे तब पता नहीं था, अब मैं जानता हूँ इसको, <laughs> समझ सकता हूँ। उस समय मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने एक्चुअली एनसीसी उसके पहले ज्वाइन किया था कॉलेज में। सेकेंड ईयर में किसी ने मुझे, मुझे एनसीसी के बारे में भी जानकारी नहीं थी। जब इंडक्ट हो गए और उन्होंने मुझे सेलेक्ट कर लिया और जल्दी से अगले साल मुझे उन्होंने रिपब्लिक डे कैंप दिल्ली भेज दिया।
हम्म।
मैं सेलेक्ट हो गया वहां से ऑल इंडिया बेसिस पे यहाँ आया। यहाँ कुछ मुझे प्राइजेस मिले, कुछ अच्छे, एक, एक बहुत ही अच्छा प्राइज मिला जो बहुत स्पेशल प्राइज था, मिसेस डीजी एनसीसी ने लास्ट डे कैंप में दिया, Most spirited cadet of the camp, जो एक प्राइज डिजिग्नेटेड नहीं था पहले से,
हाँ।
हम्म।
अच्छा।
तो वो कुछ कारणों से दिया गया क्योंकि कुछ हेल्प मैंने दूसरे डायरेक्टरेट को बियॉन्ड कॉल ऑफ ड्यूटी किया, जो मुझे भी नहीं समझ में आया, उसको नोटिस किया गया था शायद, उसके कारण जो इंस्पिरेशंस हुई, राजपथ की मार्च हुई, ये सबने शायद मेरे बैकग्राउंड में वो सीडीएस का जुनून थोड़ा दिया होगा।
हम्म।
और मैं बैंगलोर चला गया। मैंने आर्मी के लिए अप्लाई किया था मैम,
अच्छा।
अच्छा।
और मैंने आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और ओटीए तीनों चारों को मैंने क्वालिफाई किया था।
हम्म।
मेरी चॉइस पहले आर्मी थी, दूसरी एयरफोर्स थी, तीसरी नेवी थी और चौथी मेरी चॉइस ओटीए थी।
हम्म। हम्म।
ओके।
पर जब मेरी कॉल लेटर आई और उन्होंने जब मेरा सिलेक्शन हुआ तो उन्होंने कहा आप मैसूर जाइए और आपको एक पायलट एप्टीट्यूड बैटरी टेस्ट कहते हैं जो पायलट्स को करना पड़ता है, वो मैसूर में होता है।
हम्म।
मैं उसके लिए नहीं गया मैम, मैंने मना कर दिया कि बहुत दिन हो गया, पांच दिन दस दिन, अब मैं घर जाना चाहता हूं।
अच्छा।
मैं वापस आ गया, पर मेरी कॉल लेटर नेवी की आई।
हम्म, हम्म।
मेरी मेरिट नेवी में ज्यादा थी, मार्क्स शायद ज्यादा थे, जो जैसे भी उनकी कैलकुलेशंस होती हैं उस हिसाब से हुई।
हम्म।
मैं जब वहां गया, मैंने पहले अपनी कमीशन की एग्जीक्यूटिव ब्रांच में, जो आपको भी मैंने बताया तीन फेजेस में, और तब सब लेफ्टिनेंट बनने के बाद मैंने एविएशन के लिए ऑप्ट किया और तब मैं एयरफोर्स एकेडमी डुंडीगल हैदराबाद गया और तब मैंने किरण एयरक्राफ्ट पे, जो जेट एयरक्राफ्ट पे, उस पे अपनी पहली सोलो सॉटी की, जो मैं कभी नहीं भूल सकता।
वंडरफुल, वंडरफुल। एंड वो जो चमक है आंखों में वो बता रही है कि बिल्कुल नहीं भूल सकते हैं। एंड इनफैक्ट दोस्तों यही वो जज्बा है। I think that is the way he speaking.
इसीलिए शायद निशा इनको वो मोस्ट स्पिरिटेड कैडेट वाला जो अवार्ड है ना वो दिया गया, और स्पेशली एग्जैक्टली।
हम्म, जो कभी किसी को नहीं दिया गया था, सच में।
सो दोस्तों हमारे साथ यहाँ जुड़े हैं Indian Navy के Capt Shyam Kumar. आपके प्यारे प्यारे से मैसेजेस यहाँ पहुँच रहे हैं। जूनागढ़ बिहार से, सॉरी जूनागढ़ गुजरात से यहाँ एक मैसेज आया है वासन हरीश भाई का, जो कहते हैं I am really proud of the Indian Navy. और uh, निशा तुमसे एक रिक्वेस्ट की गई है एक सॉन्ग की, वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी। और uh, आंसर्स जो आ रहे हैं ना अभी तक सारे गलत हैं भाई। दोबारा रिपीट कर देती हूँ क्वेश्चन कि नेवी के जो Indian Navy के जो ऑफिसर्स हैं उनकी ट्रेनिंग कहाँ होती है, what is the academy called and where is it situated. Nine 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 zero zero six zero five zero six. मैं हूं अनूप, मेरे साथ है निशा।
आप सुन रहे हैं Vatan Ke Rakhwale कार्यक्रम और अपने मन में हमारे हमारे अ, अ, सेना का बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा, हमारी नौसेना, उसका नाम दोहराते रहिए बार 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 बार, क्योंकि आज हम आपको उसी से जुड़ी हुई कहानियां हमारे खास गेस्ट शेयर कर रहे हैं। सर, आपने अपनी पहली उड़ान तो भर ली है, अब आपने अपनी वो फीलिंग ज़रूर हमारे साथ शेयर की, लेकिन फिर अब यहाँ पर आ गए एयरक्राफ्ट की बात और दूसरी तरफ है navy. How these two things are connected?
Naval aviation की जरूरत तब पड़ी
हम्म,
जब पहले तो एयरफोर्स कवर देती थी फ्लीट को, और समंदर में दूर तक रीच कम होने से, एयरक्राफ्ट की एंड्योरेंस कम होने से इंटीग्रेटेड फ्लीट ऑपरेशंस में एयरक्राफ्ट का रोल नहीं हो पाता था।
हाँ,
तो हमें शिप से अपने हेलीकॉप्टर, एयरक्राफ्ट कैरियर से ही उड़ान भरने वाले जहाज चाहिए थे जो दूर तक जा सकें। और समुद्री, मैं ये नहीं कहूंगा कि समुद्री भाषा कुछ अलग होती है, पर जो कम्युनिकेशन का तरीका होता है शिप्स का, नेवल ऑफिसर्स का, उससे ज़्यादा तारो कहते हैं उसको ना तारतम्य बैठा सकें या उनके साथ ज़्यादा वो कोऑर्डिनेशन हो सके, इस कारण से नेवल एविएशन की जरूरत पड़ी। आज देखिए हमारे पास maritime reconnaissance aircraft P eight I, जो बोइंग का एक बहुत बड़ा जहाज जो बारह से अठारह घंटे तक बहुत लंबा इंड्योरेंस हमारे आइल से थर्टी टू, हमारे जो सेवन, जो हमारे पहले T U one four two aircraft थे, आइल थर्टी एट थे, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट हमारे पास हैं, हेलीकॉप्टर सीकिंग है नए, हमने एम एच सिक्सटी रोमियो खरीदे हैं अमेरिका से, अभी जल्दी खरीदे हैं अभी हमने, और पी एट आई भी वहीं से खरीदा गया है। और ये सारे एयरक्राफ्ट के साथ फाइटर्स हमारे पास, देखिए हमारे पास सी हैरियर एयरक्राफ्ट से जो कैरियर्स, एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट करते थे, और हमारे पास कामोव के रशियन हेलीकॉप्टर्स, सीकिंग हेलीकॉप्टर्स जो मिसाइल्स, टॉर्पीडोज, बॉम्ब्स के साथ सबमरीन को अटैक कर सकते हैं। सारे के सारे कैपेबल एयरक्राफ्ट जो नेवल एविएशन के फ्लीट एयर आर्म जिसका हेडक्वार्टर गोवा में है, वहां से कंट्रोल किया जाता है। और वेस्टर्न फ्लीट में एयर आर्म और ईस्टर्न फ्लीट में एयर आर्म, इंटीग्रेटेड हेलीकॉप्टर्स और दो एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत जो अभी भारत के प्रधानमंत्री ने सितंबर में देश को समर्पित किया है, और आईएनएस विक्रमादित्य जो हमने रशिया से खरीदा था, गोर्शकोव जिसका मैं प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी था as aircraft carrier project in naval headquarters, और हमारे समय ही इसको इंडक्ट किया गया था। अब हम देश में एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने लायक हो चुके हैं। आईएनएस विक्रांत के साथ साथ दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर के निर्माण की भी बात चल रही है, जिससे बड़ा होगा, शायद वो आईएनएस विशाल के नाम से जाना जाएगा। तो एयरफोर्स की जरूरत अभी भी है, अभी भी हमारे पास जैगुआर और दूसरे एयरक्राफ्ट जो हैं जो हमें मैरीटाइम सपोर्ट में, नेवल सपोर्ट में रोल देते हैं।
ओके।
आज देखिए, कल जो हमारी क्राइसिस हुई है तवांग में, उसके बाद एक बड़ा एक्सरसाइज चल रहा है अभी हमारे नॉर्दर्न सेक्टर में, और दूसरा फेज जो है उसमें सी एयर ईस्टर्न कमांड और पूरी जो वे ऑफ बंगाल को भी नेवल एयर, एयर एलिमेंट्स को भी इंटीग्रेट किया जाएगा। तो ये ज्वाइंट मैनशिप की बात है। नेवल एविएशन ऑपरेट करती है, लेकिन भारतीय एयरफोर्स के साथ करेगी, और जरूरत पड़ने पे हमें विक्रांत और विक्रमादित्य को सी कंट्रोल के लिए, दूसरे जगहों पे अपनी पावर प्रोजेक्शन के लिए और भारतीय हिंद महासागर में
हम्म।
हम्म।
और पैसिफिक तक की रीच के लिए तैयार रखना पड़ेगा।
क्या बात है सर, यहाँ पर या
और अनु, ये एयरक्राफ्ट कैरियर ना इतने बड़े होते हैं, ह्यूज होते हैं, और अब क्योंकि सर ने अपनी फ्लाइट तो उड़ा दी है, तो मैं जानना चाहती कि सर अब ड्यूरिंग आपकी सर्विसेज के टाइम पर आपने लैंड कराया वो एक्सपीरियंस एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर अपनी?
हम्म हम्म। जी।
बिल्कुल बिल्कुल कराया मैंने, क्योंकि जो एयरक्राफ्ट कैरियर का, पहले तो मैं अपनी एक मेमोरी याद आ गई मुझे किरण एयरक्राफ्ट की, जब मैंने पहली बार लाइनअप किया था। देखिए, जब पायलट लाइनअप करता है फाइटर एयरक्राफ्ट की ट्रेनिंग में, तो उस समय हमारे पास जेट एयरक्राफ्ट होते थे, तो एक रूल होता था कि आपको शायद टेक ऑफ करने के टाइम या टेक ऑफ के समय अगर कोई इमरजेंसी हुई तो आपको इजेक्ट करना पड़ेगा। तो उसका एक ड्रिल होता है जो अंधेरी रात में अभी भी कोई मुझे उठाए तो मैं बोल सकता हूं, वो मैं बोलना चाहूंगा अभी।
हम्म हम्म।
श्योर सर।
ये जब पायलट लाइन अप करता है, पूरी थ्रोटल खोलता है, तो एक ड्रिल करना पड़ता है। अगर इंस्ट्रक्टर साथ में तो वो भी करता है और हम भी करते हैं। Throttle more than half forward, मैं किरण एयरक्राफ्ट की बात कर रहा हूँ, जो पायलट हमें सुन रहे होंगे या जो जानते होंगे इस बात को, हाँ वो समझ सकते हैं।
वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
पर ये ये जरूरी इसलिए कि इस पर ट्रेनिंग की जरूरत है, और 500% ट्रेनिंग अगर कैबिन में तो 300% आप जब आ रहे हो ब्रीफिंग रूम में, 200% जब इंस्ट्रक्टर के पास हो, 100% जब आप एयरक्राफ्ट साइन कर रहे हो, 50% जब एयरक्राफ्ट में हो, और 25% जब आपने इंजन स्टार्ट किया, और जीरो जब आप लाइनअप पे हो। तो ये आ जाती है कहानी ट्रेनिंग की। बहुत जबरदस्त ट्रेनिंग की जरूरत है। Throttle more than half forward, left hand on stick, jettison canopy, correct posture, eject, correct posture, eject. This is the drill that every pilot generally follows in academy and those days, and now also in fighter aircrafts.
Absolutely, और I can see कि आपके कंठस्थ किया हुआ है आपने उसको, और एकदम आपके रोम रोम से वो चीज़ आ रही है।
सच में,
इनफैक्ट बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर, ये इस वक्त आपको सुन रहे होंगे और कह रहे होंगे ये जो ट्रेनिंग है हम कैसे क्रैक करें ये पर्टिकुलर एग्जाम। इससे याद आता है कि आपके रिज्यूमे पर मैंने देखा कि आप एक बहुत ही you know youth initiative वाली ऑर्गेनाइजेशन uh, जो है उसे रन कर रहे हैं, जिसका नाम है Ankur. So what is this Ankur all about sir, हमारे श्रोताओं को बताएं।
देखिए, जब मैंने रिटायरमेंट सुपर एनुएशन किया, रिटायर तो कभी होता नहीं फौजी, तो जब मैंने सुपर एनुएशन हुआ हमारा, तो उसके बाद उस समय कोविड उसके बाद आ गई थी।
सच में।
और इसके पहले मैं नेशनल कैडेट कोर में भी एक दो पोस्टिंग मैंने की, तो मुझे थोड़ा यूथ के साथ कनेक्ट होने का मौका मिला। और जब ये मैंने देखा कि ये एक बहुत बड़ा ये एनर्जाइजर हो सकता है जो आप में, और मैं ट्रेनिंग में था, इंस्ट्रक्टर पायलट था, मैंने क्वालिफाइड फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर हूँ मैं, ताम्बरम में मैंने एफ I S Tambaram में ट्रेनिंग ली थी एयरफोर्स के साथ। तो बहुत लैंडिंग की बात की तो विक्रांत विराट, इन दोनों शिप्स पे मैंने हंड्रेड से ज़्यादा पायलट की लैंडिंग करवाई।
जी।
और जब हम डार्क नाइट की बात करते हैं, बैड वेदर ऑपरेशंस की बात करते हैं, फाइटर एंड हेलीकॉप्टर की कंबाइंड ऑपरेशंस की बात करते हैं और एक फ्लीट को कवर देते हैं और search rescue rain rainy seasons में ऐसे कई सारे मुकाम हैं जहां पर हमने सर्च एंड रेस्क्यू बहुत टफ कंडीशंस में किया है।
हम्म हम्म हम्म।
आप हमेशा टीवी मीडिया में देखते रहते हैं ये फोटोग्राफ जो हमारे पायलट्स रेस्क्यू करते हैं लोगों को। तो मैरीटाइम रेस्क्यू एक बहुत बड़ा ऑपरेशन है, सर्च करना और उनको रिकवर करना 300-400 किलोमीटर जाके, 500 किलोमीटर जाके।
जी।
मैं मरीन कमांडो फ्लाइट में भी था, उसका इंचार्ज भी था।
हम्म हम्म हम्म।
मैंने कुछ स्पेशल ऑपरेशंस और सेंसिटिव, कई सारे सेंसिटिव ऑपरेशंस भी किए मार्कोस के साथ, जो जो आपने 26/11 में देखा होगा मरीन कमांडोज का रोल।
जी जी जी।
उनकी ट्रेनिंग मुंबई में होती है, ट्रेनिंग के साथ मैं इन्वॉल्व था, कई सारे नई चीज़ें की। In fact international fleet review में दो हज़ार, 2001 में जब पहला इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू हुआ था, हमने पहली बार स्ट्राइक गियर का मरीन ड्राइव पे वो डिस्प्ले किया था, जिसलिए मुझे, जिसके लिए मुझे चीफ ऑफ नेवल स्टाफ का कमेंडेशन भी मिला। तो ये जो सारी चीज़ें हमने की फ्लाइंग में, ये एक बहुत इंटीग्रेटेड था। वॉरशिप कैप्टन का रोल, क्योंकि आपको कुछ एग्जाम पास करने पड़ते हैं, मैंने वो भी किया। वॉरशिप की कैप्टनसी भी दो बार की, एक मिसाइल फायरिंग भी की मैंने, वो एक रोमांचक अनुभव था, सरफेस टू सरफेस।
हम्म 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 हम्म।
वही मिसाइल जिसने कराची हार्बर को 1971 में ऑपरेशन ट्राइडेंट में ध्वस्त कर दिया था।
ओह my God.
ये स्ट्राइक्स मिसाइल जो पी ट्वेंटी मिसाइल्स थी, उसी मिसाइल्स को मैंने अपने हाथ से प्रेस किया था बटन और उसको इंगेज किया गया था, डिस्ट्रॉय किया गया था सटीक टारगेट पे दाग जाके।
जी।
तो ये जब मेरी, I think ये दो हज़ार नाइनटीन नाइंटी सेवन की बात है, जब मैं पच्चीस पैंतीस साल का लेफ्टिनेंट कमांडर था, आईएनएस चटक कमांड कर रहा था।
हाँ।
जी।
आईएनएस चटक एक वही शिप है जिसके क्लास के शिप्स ने जाके कराची हार्बर को डिस्ट्रॉय किया था। और ये शिप मैडम, ये शिप, शिप जो है ये कोचीन के परेड ग्राउंड में इसको गर्ड किया गया है जो म्यूजियम, और वहां पे रखा हुआ है।
हम्म।
वाह, इतना
वाओ, तो कितना वो हाई मोमेंट होगा ना कि आप उस शिप पर हैं जिसने कि इतना हिस्टोरिक काम किया है। और एक और टारगेट आपने जो अचीव किया है वो है अभी रिसेंटली ये जो अंकुर के साथ आपके कुछ you know जुड़े हुए हैं यंगस्टर्स, उनमें से एक को आपने वहां पहुंचाया जहां पहुंचाना चाहते थे, राइट?
मैं इसके बारे में बताना रह गया था कि अंकुर ग्रुप
<laughs>
बताइए सर।
मैंने जैसे जब रिटायरमेंट सुपर एनुएशन के बाद मैंने लाइसेंस थी मेरे पास, डीजीसीए का एग्जाम मैंने पास किया हुआ था 2011 से ही मेरे पास लाइसेंस है, मेडिकली फिट था। कई दिनों तक मैंने सोचा, पर जब मैं शांतिपथ रिटायर करके शांतिपथ से आ रहा था दिल्ली में, उसी समय मुझे कॉल आई थी। मैंने उसी समय डिसाइड कर लिया था, मेरी वाइफ साथ में, मेरी डॉटर भी साथ में थी, कि मैं कोई जॉब नहीं ज्वाइन करूंगा, कुछ
हम्म हम्म।
हाँ।
ट्रांसफॉर्मेशंस लाऊंगा। और मैं यूथ के साथ एनसीसी के माध्यम से था और जुड़ गया, यूथ एनर्जाइजर मोटिवेटर बन के मैंने एसएसबी ऑनलाइन ट्रेनिंग शुरू की अंकुर ग्रुप के रूप में। और पहले से भी मैं ट्रेनिंग कर रहा था, इसको मैंने फॉर्मलाइज किया और काफी करीब पाँच हज़ार से ज़्यादा मैंने अभी तक काउंसलिंग कर रखी है स्टूडेंट्स की जो फॉलो करते हैं मुझे, और ऑनलाइन ट्रेनिंग चल रही है।
हाँ हाँ।
और उसमें से करीब यूपीएससी के मॉक इंटरव्यू हो, पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो, ग्रूमिंग हो, बिहेवियरल कंडक्ट एंड बिहेवियर की बातें हो, एक्चुअली कहते हैं एक्सटेंशन ऑफ पेरेंटिंग जो कहते हैं वो करना, फिर उन्हें एसएसबी की ट्रेनिंग देना और तब उन्हें एसएसबी में भेजना।
हम्म।
तो करीब बीस से ज़्यादा मेरे स्टूडेंट्स क्वालिफाई भी हुए हैं। यस, आप जिनकी बात कर रहे थे अभी इनका कल ही कॉल लेटर आया है एयरफोर्स एकेडमी से शायद, तो आप
जी।
इस वक्त हमारे साथ वो फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं सर।
कुलदीप, यस,
देखिए, फौज का एक हीरा जो तराशा गया है फौज द्वारा, वही ही दूसरे लोगों को तराशने का काम कर रहे हैं, तो क्यों ना उनके भी सिखाए हुए बच्चे आगे बढ़ेंगे और इनका सिलेक्शन होगा।
हाँ।
And he is on the phone line इस वक्त हमारे साथ साथ हैं। कुलदीप जी नमस्ते।
नमस्कार मैम, नमस्कार।
हाँ जी, तो बताइए, captain Indian Navy Shyam Kumar ji हमारे साथ बैठे हुए हैं, आपके गुरु हैं, आपके शिक्षक हैं। Would you like to say something?
जय हिंद सर।
जय हिंद कुलदीप, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ sir, how are you?
Congratulation to you, आपने कल ही मुझे भेजा है अपने call letter air force academy Dundigal से, तो बहुत ही बधाई के पात्र हो आप। और मैं यही कहना चाहूंगा, जो आपने मैसेज आपको दिया था कि आपकी कंसिस्टेंसी, पेशेंस और आपका जो इतना जो हम्बल अप्रोच है वो आपको आप इसके कामयाबी के मुकाम पे लेके आया है। यही मेरा मैसेज आपके लिए। बहुत बहुत शुभकामनाएं।
इनफैक्ट कुलदीप, यहाँ पर आपके बारे में बहुत बात हो रही थी and sir was full of pride जब आपके बारे में उन्होंने हमें बताया। जानना चाहती हूँ, उन्होंने कहा कि आप एक जॉब कर रहे थे और एन इंजीनियर और आप ऑलरेडी एक जॉब में थे, सो व्हाट प्रॉम्प्टेड यू कि आपने उस नौकरी को छोड़ा और फिर आपने you know force को ज्वाइन करने का डिसीजन लिया?
मैम, फौज को ज्वाइन करने का डिसीजन मेरा स्टार्टिंग से ही था, ट्वेल्थ क्लास से ही। जब मैं कॉलेज में था, स्कूल में था, तब वहाँ पे हमारे स्कूल में ही आर्मी ऑफिसर्स आए थे जिन्होंने हमें बहुत मोटिवेट किया था फौज में ज्वाइन करने के लिए।
जी।
और दूसरा, मेरे फादर भी आईटीबीपी में हैं, तो मैंने उनको हमेशा ही एज एन ऑफिसर देखा है, तो डिफेंस में जाने का मेरा हमेशा से मकसद था। बट uh, कुछ सेटबैक्स के साथ में मैंने सोचा कि एक जॉब भी कर लेते हैं। So with the job I started continued my preparation, तो वही फिर माइंड में हमेशा रहा एंड जॉब करते करते I prepared for the interview and got selected.
Finally you got selected. तो ये जो सफ़र रहा इसमें सर की क्या कंट्रीब्यूशन, मतलब कहाँ आप लोग एक दूसरे से मिले और किस तरह से इन्होंने आपको मेंटोर किया?
मैम, अंकुर ग्रुप के साथ मेरा association ma'am last year June से स्टार्ट हुआ था, when I was getting continuous screen out. So sir के अंडर मैंने गाइडेंस ली और उसमें daily sessions, daily group discussions जो हुए हमारे दोस्त लोगों के साथ, जितने भी मेट्स हैं उनके साथ, सो उसमें बहुत ज़्यादा मेरे को uh, मेरे को लगता है कि मेरे को उसमें बहुत हेल्प मिली सर से। Guidance over the top, out of the box जाके मेरे को जो गाइडेंस मिली, लाइक like, मेरा जॉब के साथ साथ सर ने भी uh, अपने टाइम मैनेज किए, तो वो चीज़ uh, बहुत अच्छी थी। तो उस वजह से भी मेरे को लगता है कि बहुत ज़्यादा चीज, इस चीज ने मेरा सबकॉन्शियसली मेरा साथ दिया है।
Wonderful and I am sure कि आज आप ग्रैटिट्यूड से you know इनको नमन कर रहे हैं and he has helped you reach.
Yes ma'am, definitely.
तो भाई हम आपके लिए क्या कर सकते हैं? इनफैक्ट निशा से मैं कह रही थी कि क्यों ना हम कुलदीप से पूछे कि वो कौन सा गीत है जो हम इनको डेडिकेट कर सकते हैं।
मैम, अ, लक्ष्य मूवी का मैम गा, गाना लगा दीजिए, वो लक्ष्य को हर हाल में पाना है।
Definitely definitely Kuldeep, we will do that. और इस वक्त जितने यूथ हैं जो आपको सुन रहे हैं उनसे कुछ कहना चाहेंगे?
यस मैम, मैं बस यही कहना चाहूंगा कि हम सब में ही एक ऑफिसर होता है, बस वो एक सही टाइम और सही जगह पे हमें ऑफिसर बनने का मौका मिलता है। सो, जो भी ऑफिसर लेवल के लिए ट्राई कर रहा है सबको ट्राई करते रहना चाहिए, एक दिन सक्सेस जरूर मिलेगी।
Congratulations once again Kuldeep, and we are so proud कि एक तो हमारे सामने you know साक्षात सर बैठे हैं और यहाँ एयरवेव्स पर आप हमसे जुड़े। Congratulations to you.
Thank you so much ma'am, thank you so much.
Thank you so much Kuldeep.
So sir, that was a wonderful moment and Kuldeep जैसे बहुत सारे जो यूथ हैं इस वक्त जो जुड़े हुए हैं, I am sure they are also inspired. जल्दी से इनके पसंद का ये गीत सुन लेते हैं और लौटते हैं with the challenges you faced when you were on the warship.
जो अपने सपने को, अपने लक्ष्य को पा चुके हैं इनकी मदद से, लेकिन सच में हमारे दिलों को खनका कर चला गया ये धुन और हमारे देश के फौजियों की मेहनत।
सही कह रही हो, और बहुत सारे जो यहाँ पे श्रोता है ना वो भी खनक रहे हैं तुम्हारे साथ <laughs> निशा। और इनका कहना है, देव मान जी का कहना है कि sir love the energy and the high spirits, salute to you and to your service to the nation. Aarti Mishra इनको ज्वाइन करती हैं और कहती हैं absolutely correct, many many congratulations to Kuldeep sir, I found his words absolutely wonderful and inspiring. Satish Vasan ji ने हमें जवाब भेजा है, सही जवाब भेजा है, और भी बहुत से दोस्त हैं, लेकिन सही फर्स्ट आंसर देने वाले जो हैं उनका नाम है राकेश गौड़ और ये हमसे जुड़े हैं मंदरपुरा राजस्थान से। चलिए इनसे बात करते हैं। हेलो
हाँ जी भाई।
राकेश जी, कंग्रेचुलेशंस।
जी धन्यवाद।
हाँ, पहली बार जुड़ रहे हैं क्या आप Vatan Ke Rakhwale से?
हाँ, मैं लाइव पहली बार जुड़ रहा हूँ मैम, बहुत ही खुशी हो रही है।
एक्सीलेंट। अच्छा तो बता दीजिए जल्दी जल्दी कि हमारा जो आज का सवाल था वो ये था कि नेवल एकेडमी जो है वो कहाँ स्थित है, ये नेवल ऑफिसर्स को जो ट्रेनिंग देती है वो कहाँ स्थित है, तो बताइए क्या है इसका जवाब।
ये केरल जिले की कन्नूर में स्थित है मैम।
ओके, और स्पेसिफिक जगह भी आपने मैसेज में लिखी है वो भी बता दीजिए।
जी, एजी एजीमाला एजीमाला नाम से प्रसिद्ध है ये, जहाँ पर हमारे जो बहादुर देश के रक्षक है उन अधिकारियों को ट्रेन किया जाता है।
चलिए राकेश, इस वक्त आप हमें नहीं देख पा रहे, मैं और निशा की आंखें जो है ना बिल्कुल यहाँ सर की तरफ चली गई हैं।
बिल्कुल।
सर बताइए क्या ये जवाब सही है?
बिल्कुल सही जवाब है और इनको लॉक किया जाए।
और
बिल्कुल लॉक किया जाए। कंग्रेचुलेशंस राकेश, क्या कहना चाहेंगे सर से?
और पूरी भारतीय सेना के प्रति मेरे दिल में बहुत ही बहुत ही बहुत ही सम्मानजनक स्थान है सर। मैं उठते बैठते मेरे मुंह से मेरे साथियों के सामने एक ही शब्द निकलता है, जय हिंद और जय हिंद की सेना, जिनकी बदौलत आज मतलब पूरा पूरा जो देश है वो आत्मविश्वास के साथ और सुरक्षित रूप से मतलब रह रहा है। तो क्या कहें, बस शब्द नहीं निकल रहे हैं सेना के लिए मेरे, मेरे मुँह से।
सही कहा, बिल्कुल, लेकिन आपकी भावना जो है वो ज़रूर हम तक पहुँच रही है। Thank you so much Rakesh, और आपका ये जो प्राइज़ है, जो हैम्पर है, वो आप तक जल्दी पहुँच जाएगा। जल्दी से अपना एड्रेस हमें टेक्स्ट कर दीजिए और जुड़े रहिए Vatan Ke Rakhwale से।
Thank you so much. Anyway, ये थे राकेश हमारे आज के विनर। और अब सर की तरफ चलते हैं। सर, आप शिप पे जब भी, अनूप, हम लोग भी अगर कभी शिप पर गए हैं, बोट पे भी बैठे हैं ना, तो सच में एक घंटे के अंदर सर घूमने लग जाता है, बता रही हूँ।
पता नहीं निशा, मैं तो ये सोचती हूँ कि हम जब डी स्ट्रेस होना चाहते हैं हम क्रूज के बारे में सोचते हैं <laughs> और यहाँ ये लोग हैं कि महीनों महीने, हाँ, ये जो है लैंड नहीं देखते हैं, वो शिप पर रहते हैं, तो किस तरह का माहौल होता है सर वहां पर?
हाँ देखो सर, एक मैंने ना एक फौजी को ही, एक नेवल ऑफिसर को कहते हुए सुना था कि जब उल्टियां कर करके आपके मुंह से खून आने लग जाए ना, तो लोग आपको गले लगाएंगे एंड कहेंगे कि congratulations, sea has accepted you. Is it true sir?
बिल्कुल, ये सी लेग्स जरूरी है किसी भी नेवल जो हमारा ऑफिसर और सेलर जो समुद्र में जाता है। जैसे शिप हार्बर से निकलने लगता है, जब रस, रस्सियां खुलने लगती हैं, तभी से कुछ लोग साइकोलॉजिकली वोमिटिंग करने लग जाते हैं, डर जाते हैं। माहौल अलग है, मीडिया अलग है, हम जमीन पे हैं। हमारी देखिए ऑटोलिथ जो कान में हमारे जो बैलेंसिंग ऑर्गेनिज्म होती है वो हमें बैलेंस रखती है, और जब जमीन ही हिलने लगे तो फिर बैलेंसिंग कैसे रहेगी। तो साइकोलॉजिकली सेटलिंग डाउन का टाइम लगता है। पर ये ये कहें कि मानसून, हमारा देश बहुत शानदार देश है, बारिश के मौसम में थोड़ी परेशानियां रहती हैं, वरना समुद्र भी शांत रहता है और उन दिनों हम ठीक से काम कर पाते हैं। लेकिन हम ठीक मौसम के लिए ही रखवाले नहीं हैं।
हम्म
ये एडवर्स कंडीशंस में ऑपरेट करना, सी स्टेट जिसमें मतलब फोर फाइव कहने का मतलब इतनी मीटर की वेव्स के हिसाब से सी स्टेट्स होती हैं, तो आपने मूवीज देखी होगी कि शिप पानी के अंदर घुस के निकलता रहता है और पूरी पानी।
हम्म हम्म हम्म
मेरे को याद है जब 85 में मैं पेट्रोल कर रहा था ये पाक स्टेट में, तो हर दिन तीन से चार कपड़े हमें हर बार चार घंटे के बाद चेंज करने पड़ते थे, क्योंकि हम ऊपर खड़े होते थे और पूरा पानी सर से निकल जाता था और सॉल्ट वाटर।
चेंज करने पड़ते थे जी। हम्म
हम्म
तो इसके कारण समझ सकते हैं आप कितनी परेशानियां रहती हैं। वोमिटिंग होती है, खाना खाते रहना है, बकेट्स लगे होते हैं, आप वोमिटिंग करते हैं, काम करते रहते हैं।
देख
एक बहुत ही मुश्किल काम है। आपको पता है चारों तरफ लोग उस तरह से रह रहे हैं और सौ, दो सौ, तीन सौ लोग, चार सौ लोग, पंद्रह सौ, सोलह सौ, दो हजार से ज्यादा लोग के शिप के हमारे हैं, विक्रांत से लेके छोटे से में, तो उन सबों को एक साथ रहना पड़ता है और उनको काम करना पड़ता है। फिजिकल फिटनेस, मेंटल अलर्टनेस दोनों बहुत ही जरूरी है। इसलिए ट्रेनिंग के दौरान ये बहुत ही सुनिश्चित किया जाता है कि ऑफिसर्स इंडियन नेवल एकेडमी में और चिल्का, आईएनएस चिल्का में जो उड़ीसा में है फॉर सेलर्स, बहुत ही जानदार और शानदार ट्रेनिंग हो, उनकी पकड़ इतनी मजबूत हो कि उनको डर न लगे, भय न लगे और एक मंत्र है समुद्र का, काम करते रहें, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ऑक्यूपाइड रहें,
हम्म।
हम्म।
कभी खाली ना रहें। तो जब हम ध्यान, ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है,
ध्यान इधर उधर भटकने ही ना दे। जी।
हाँ।
इसलिए हम उनको सिखा देते हैं और वो डिस्ट्रेस करते हैं। बहुत क्लोज कंपार्टमेंट में रहने के कारण ऑफिसर्स एंड सेलर्स का जो कोहेसिवनेस है वो भी बहुत जरूरी है।
जी।
तो बहुत तरह की सेरेमोनियल्स, बहुत तरह के एक, हम डिस्ट्रेसिंग एक्सरसाइजेस या योगा या म्यूजिकल फंक्शंस, कई सारे सेरेमोनियल्स होते हैं जैसे नेवी में नो।
<laughs> बताइए बताइए। जी।
पहले तो आपको बताऊं, जैक स्टाफ जो हमारा झंडा है, भारतीय राष्ट्रध्वज है, वो हमारी आगे फहराया जाता है, जिसको जैक स्टाफ कहते हैं। और सबसे पीछे नेवल इंसाइन होता है, जिसको अभी चेंज किया गया है। प्रधानमंत्री ने शिवाजी के जमाने का वो जो क्रेस्ट
जी।
जी सर।
लगा के हमारी जो पेनेंट है उसको चेंज किया है, इंसाइन नया दिया गया है भारतीय सेना नौसेना को, वो पीछे लगती है।
हम्म।
और जो राष्ट्रध्वज है वो समुद्र में नहीं फहराया जाता, सिर्फ नेवल इंसाइन फहराया जाता है। कोई भी मर्चेंट शिप अगर हमारे वॉरशिप से बगल से क्रॉस करती है तो अपनी जो उनकी ब्लू इंसाइन, उनकी होती है ब्लू इंसाइन, हमारी व्हाइट होती है, ब्लू इंसाइन को वो लोअर करते हैं, फिर हम भी अपना लोअर करते हैं, फिर हम अपना ऊपर करते हैं, उसको कहते हैं सल्यूटिंग ए वॉरशिप।
हम्म।
तो ये
हाँ।
ये एक रिचुअल है।
कस्टम्स अभी भी इंटरनेशनल है, ये किया जाता है।
जी जी जी।
किसी भी वॉरशिप को देखने पे मर्चेंट मैन उनको सल्यूट करते हैं, ये कस्टम है।
अच्छा।
पाइपिंग द साइट होती है, कैप्टन जब शिप में आता है तो उसको साइट पाइप दिया जाता है और शिप को एक लेडी की तरह ट्रीट किया जाता है।
हाँ।
शिप इज ए शी, हम शिप्स हस्बेंड्री जो टर्म है वो वहीं से आया है।
ओ।
और मैम आप दोनों लेडीज मेरे पास निशा और अनूप जी बैठी हैं, हर लेडी को इरिस्पेक्टिव ऑफ लैंड जब वो शिप में एंटर करती हैं तो उनको ऑफिसर जो ऑफ द डे सल्यूट करता है।
<laughs> जी। Wow.
Officers and all ladies all over the world are saluted on warships.
ji.
तो ये भी एक कस्टम है, बहुत बड़ा कस्टम है। राष्ट्रपति जब आते हैं सुप्रीम कमांडर, तो उनकी प्रेसिडेंट की अपनी जो, जो राष्ट्रध्वज एक्स्ट्रा लगाया जाता है, प्रेसिडेंट कलर लगाया जाता है, बहुत सारी चीजें होती है।
जी। जी।
तो ये एक सेरेमोनियल्स के साथ पोर्ट में रेड स्टारबर्ड, मतलब राइट को स्टारबर्ड बोलते हैं, पोर्ट को लेफ्ट बोलते हैं, पोर्ट में रेड होता है, स्टारबर्ड में ग्रीन होता है, बहुत सारी चीजें हैं।
जी।
मैं ये एक बात कहना चाहूंगा हमारे यूथ से इसके साथ ही कि देखिए, आपको नेवी में ज्वाइन करना है तो एक चैलेंजिंग सर्विस में आना है,
जी। हम्म।
हाँ।
और अगर आप आना चाहते हैं तो हम आपके लिए तैयार हैं। देखिए, अरमान है तो सपने जगाने होंगे और पंख तो हम दे देंगे, तुम्हें फड़फड़ाने होंगे।
वाओ।
वाह, वेल डन। आपने सब कहने से पहले ही सम अप कर दी हैं अपनी बातें, क्योंकि समय हमारा बिल्कुल ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, लेकिन आपके साथ कहानी और बातों का सिलसिला लग रहा है कि चलता रहे। कुछ कहना चाहते हैं सर? बिल्कुल क्विक।
हाँ, मैं ये कहना चाहूंगा कि ये जैसे कुलदीप का जो ये लक्ष्य था, काफी लंबा लक्ष्य था और उन्होंने पूरा किया। मैं चाहूंगा सारे यूथ बे बेझिझक जुड़े और ट्रेनिंग में आए और अपनी ट्रेनिंग करें, कहीं भी जाना चाहते हैं ट्रेनिंग करें। और अगर वो हमसे ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हैश एस एस बी श्याम अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे तो आपको मिल जाएगा, या Shyam Kumar NCC at the rate of Gmail com पे आप मिल सकते हैं। वरना अगर आपको कहीं भी दिक्कत हो तो यूट्यूब और गूगल बहुत बड़ा मास्टर है और ये आपको अच्छी तरह से ट्रेनिंग दे सकता है। मैं चाहूंगा कि आप नेवी में आए। एक बात मैं लास्ट में कहना चाहूंगा, देखिए बहुत खतरनाक ढंग से नेवी को हम देखते हैं, कभी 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 हमें बहुत मुश्किल होगी।
प्लीज सर।
नेवल ऑफिसर और सेलर्स बड़े सॉफ्ट होते हैं। किसी दिन आओ, देखिए कंपैशन की बात हो रही थी अभी, मैंने सेलर्स।
हाँ।